नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? दर्शकों, आज हम एक विशेष, लगभग हर किसी के जीवन में ये चीज़ें, या हर किसी के तो नहीं कहेंगे, लेकिन कुछ लोगों के साथ बहुत ज़्यादा होता है, क्या? धोखा या असफलता। बहुत सारे लोगों का ये प्रश्न होता है कि हम किसी के साथ चाहे जितना भी अच्छा कर लें, लेकिन हमें उसका रिज़ल्ट बाद में अच्छा नहीं मिलता है, हमें धोखा मिलता है। हमने किसी की हेल्प करी, हमको ज़रूरत थी, लेकिन उसने हमें धोखा दे दिया। हम मेहनत तो बहुत करते हैं, लेकिन जीवन में बार-बार असफल हो जाते हैं। तो इसका कारण क्या है? ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहों का कुप्रभाव मनुष्य पर पड़ता है। कुंडली में मौजूद शुभ अशुभ ग्रह व्यक्ति की सफलता और असफलता में अहम भूमिका निभाते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किसी भी व्यक्ति की कुंडली में शुभ ग्रहों की संख्या अधिक है और उनसे शुभ योग बनते हैं, तो ऐसा व्यक्ति जीवन में अपार सफलता पाता है और उसके जीवन में सुख सुविधाओं की कोई कमी नहीं रहती है। लेकिन जब ग्रह अशुभ हों तो जीवन में बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। कुछ ग्रह ऐसे भी हैं जिनके कारण अशुभ होने पर व्यक्ति को जीवन में बार-बार धोखा खाना पड़ता है। ये ग्रह कौन से हैं, आइए जानते हैं। कोई भी व्यक्ति नहीं चाहता है कि उसे धोखा मिले, लेकिन दो ऐसे ग्रह हैं जो खराब होने पर व्यक्ति को हर कदम पर, कदम कदम पर धोखा खाने के लिए विवश कर देते हैं। ये दो ग्रह शनि और राहु हैं। शनि और राहु खराब हों तो क्या होता है? ज्योतिष ग्रंथों में शनि और राहु को विशेष ग्रह माना गया है। इनकी विशेषताओं पर विस्तार से बताया गया है। ये दोनों ग्रह शुभ और अशुभ दोनों तरह के फल प्रदान करते हैं। कुंडली में मौजूद इनकी स्थिति से ही इनके शुभ या अशुभ होने का पता लगता है। इसके साथ ही जीवन में यदि किसी तरह के लक्षण महसूस हो रहे हैं तो समझ जाइए कि कहीं ना कहीं शनि और राहु मिलकर के आपको परेशान कर रहे हैं। परिश्रम का फल ना मिलना, जब व्यक्ति को कठोर परिश्रम के बाद भी सफलता ना मिले तो समझ लेना चाहिए कि शनि और राहु परेशानी दे रहे हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि को परिश्रम और राहु को बाधा का कारक माना गया है। बार-बार धोखा मिलना, व्यक्ति को जीवन में बार-बार धोखा मिले, अपनों से ही उसके संबंध खराब होने लगे और दोस्त भी दुश्मन बन जाए, तो कहीं ना कहीं इन ग्रहों की अशुभता इसके पीछे बड़ी भूमिका निभाती है। इसलिए इन ग्रहों को ठीक रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो करना क्या है आपको, शनि मंदिर, शनि मंदिर में जाना है। शनि को शुभ रखने के लिए शनिवार को मंदिर में जाएं, पूजा करें, तेल चढ़ाएं और शनि चालीसा का पाठ करें। इसके साथ ही परिश्रम करने वालों का सम्मान करें, शनि से जुड़ी हुई चीज़ों का दान करें।
और कर्मचारियों की हमेशा मदद करें और उनका सम्मान करें। राहु के उपाय में आपको क्या करना है? राहु को एक मायावी ग्रह माना गया है। इसकी महिमा को समझना बहुत मुश्किल है। ये राजा को रंक और रंक को राजा भी बनाने की क्षमता रखते हैं। ये भ्रम का भी कारक है। जब ये अशुभ होता है तो व्यक्ति को हर काम में अड़चने देता है, बाधा देता है। इसको शुभ बनाने के लिए सोमवार को शिव जी की पूजा करनी चाहिए। झूठ बोलने से बचना चाहिए और अल्कोहल यानी शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, ड्रग्स से दूर रहना चाहिए और राहु के मंत्रों का जाप करना चाहिए, जिससे आप किसी भी प्रकार के परेशानियों से बच सकें। तो दर्शकों, ये कुछ खास जानकारी है। यदि आप भी अपने जन्मांक चक्र में स्थित शनि और राहु की स्थिति को जानना चाहते हैं और उनके फल को जानना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।